हलो स्टुडेंट्स हमको एक्ससाइज 11.4 पर और कोस्टन नमबर है 12 कह रहा है कि इफ रूट अंडर 1-X-square प्लस रूट अंडर 1-Y-square एक्वाल टू में A इंटू में X-Y प्रूब डेट डी य बेडी एक्स इक्वाल टू रूट अंडर 1-Y-square बाई 1-X-square एक काम करते हैं पूट कर देते हैं X के प्लेस पर हम लोग यहां साइन A और Y के प्लेस पर हम लोग साइन B पूट कर देते हैं तो देखें क्या हो जाएगा रूट अंडर 1- IKEA-S-square A प्लस रूट अंडर 1- मैनस का साइन स्क्वायर भी क्वाइड तु में हो जाल एहां पर ए इन टू में यहां पर साइन ए माईनस का साइन भी इतना लिसकते हैं 2021 माइनसू जा जाएगा आपका कॉसे ठीक है और यह हो जाल गहांपर कॉस १ एक्वाड तू में ए A into minus sine A minus sine B अच्छा यहां cos A plus cos B के लिए formula का देंगे 2 cos A plus B by 2 cos A minus B by 2 यहां पर हो जाएगा देखिए यह एसे ही रहा है यहां पर हो जाएगा 2 sin A minus का है भी तो 2 cos A plus B by 2 sin A minus B by 2 हो जाएगा तो यह 2 से 2 और इसे से यह कर जाएगा इसको इधर ले जाएगे यहां पर इसको इधर लेके चले आते हैं तो cos A minus B by 2 by में sin A minus B by sin A minus B by 2 equal to में आपका इधर A बचेगा तो यहां से यह cot हो जाएगा cot A minus B by 2 equal to में A तो यहां से यह cot हो जाएगा तो cot inverse न हो जाएगा तो A minus B by 2 equal to में cot inverse A यानि A minus B equal to में आजाएगा यहां पर 2 cot inverse 2 cot inverse A अच्छा A के value क्या था? तो A के value आप यहां से देखो यहां से A के value क्या आजाएगा? तो A के value हो जाएगा sin inverse X और B के value हो जाएगा साइन इन्वर्स Y चलिए अब इसके value को रख देते हैं साइन इन्वर्स X और साइन इन्वर्स Y को चलिए तो क्या हो जाएगा यहाँ पर आजाएगा साइन इन्वर्स X माइनस का साइन इन्वर्स Y एकॉल टू में टू कॉर्ट इन्वर्स है तो यह तो कॉंसेंट है पूरे इसका जीरो हो जागा डिफ्रेंशिस हैं चले डिफ्रेंशियेट करते है एक्स के रस्पक्त में तो क्या हो जाएगा इसका 1 by root under 1 minus x square minus 1 by root under 1 minus y square into me dy by dx और इधर ही इसका आपका जीरो हो जाएगा इसको उधर लेके जाते हैं तो minus 1 by root under 1 minus का y square dy by dx equal to minus 1 by root under 1 minus x square चलिए तो यहां minus minus अटा दिए उपर जाकर multiply कर जाएगा तो dy by dx equal to root under 1 minus y square by root under 1 minus x square आपका answer हो जाएगा